इस video में मैं आपको बताने वाला हूं friends YouTube app में हुए एक नए और बड़े अपडेट के बारे में। तो दोस्तों आखिर वो अपडेट क्या है और आपको उसे किस तरीके से यूज करना है इस video में मैं आपको बताने वाला हूं। बट उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए video को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि ये अपडेट जो है आपके फ़ोन में तभी आएगा जब आप अपने youtube ऐप को अपडेट कर लेंगे। तो अगर अभी तक आपने अपने youtube ऐप को अपडेट नहीं किया है तो उसके लिए आपको आ जाना है प्ले स्टोर में, सर्च बार में टाइप करना है youtube. और दोस्तों उसके बाद अगर यहाँ पर आपका youtube ऐप अपडेट मांग रहा है तो, तो दोस्तों आपको अपने youtube ऐप को जो है अपडेट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपने youtube ऐप को ओपन कर लेना है। अब दोस्तों देखिए youtube इस तरीके से ओपन हो गया है। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि आखिर youtube में नया फीचर कौन सा ऐड हुआ है। तो देखिए इसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पर एक video को प्ले कर लेते हैं। तो दोस्तों जब आप अपने जो है video के स्क्रीन पर क्लिक करेंगे और दोस्तों जब आप ऊपर यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको जो है यहाँ एक नया ऑप्शन देखने को मिलेगा Loop video का। तो दोस्तों आखिर ये फीचर क्या है और दोस्तों इसे कैसे यूज किया जाता है ये भी मैं आपको अभी ही बता देता हूँ। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि ये फीचर जो है ऑफ है। तो दोस्तों देखिए इस फीचर को ऑफ रहने से क्या होगा कि दोस्तों आप जो है कोई भी video youtube में देख रहे होंगे तो दोस्तों आप youtube में कोई भी video देखते होंगे तो दोस्तों आप देखते होंगे कि जब आपका वो video खत्म हो जाता है तो दोस्तों उसके बाद जो है अगला video अपने आप जो है प्ले हो जाता है। लेकिन दोस्तों अगर आप लूप ऑप्शन को ऑन रखते हैं तो दोस्तों इससे क्या होगा कि दोस्तों आप जिस video को देखेंगे तो दोस्तों अगर वो video खत्म भी हो जाएगा तो दोस्तों खत्म होने के बाद भी जो है वही video फिर से प्ले हो जाएगा। यानी कि दोस्तों अगर आप जो है कोई सॉन्ग सुन रहे हैं या दोस्तों म्यूजिक सुन रहे हैं और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि वो सॉन्ग या फिर म्यूजिक हमेशा के लिए बजते रहे तो दोस्तों आपको जो है लूप ऑप्शन को ऑन कर देना है। उसके बाद जो है आपका वो गाना या फिर सॉन्ग या फिर वो video जो है हमेशा यहाँ पर चलता रहेगा। जैसे दोस्तों देखिए मैं आपको ये करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ स्क्रीन पर क्लिक करते हैं, थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं और उसके बाद दोस्तों Loop video option off है तो दोस्तों हम यहाँ ऑफ पर क्लिक करके इस सेटिंग को जो है ऑन कर देते हैं। आप दोस्तों जैसे ही ऑफ पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों ये सेटिंग जो है ऑन हो जाएगा। अब दोस्तों ये सेटिंग जो है यहाँ पर ऑन हो चुका है। अब दोस्तों देखिए हम इस video को जो है लास्ट में कर देते हैं, यानी कि एंड में कर देते हैं। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं कि इस video का जो है एंड होने वाला है। आप देख सकते हैं चौदह मिनट पाँच सेकंड का video अब जो है चौदह मिनट चौदह मिनट और पाँच सेकंड यहाँ पर पूरा हो गया है। और दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि फिर से दोस्तों वही video यहाँ पर प्ले हो गया। आप देख सकते हैं फिर से जो है चौदह मिनट पाँच सेकंड का video फिर से यहाँ पर प्ले हो चुका है। तो दोस्तों इस ऑप्शन का यूज आप तब कर सकते हैं जब दोस्तों अगर आपको लगातार किसी सॉन्ग को सुनना हो या दोस्तों अगर आपको किसी video को लगातार देखना हो। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप youtube के नए फीचर का यूज कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं video आपको पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया है इस video को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।